नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे नेपोलियन बोनापार्ट के बारे में। हम लोग नेपोलियन बोनापार्ट की जीवनी या बायोग्राफी को कवर करेंगे। नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा सभी लड़े गए युद्ध, किस तरह से नेपोलियन का उदय हुआ और किस तरह से उसके सत्ता का अंत हुआ, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग जानेंगे। आइए शुरू करते हैं। नेपोलियन का जन्म 15 अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को कोर्सिका द्वीप पे हुआ था, जो वर्तमान में फ्रांस का द्वीप है। कोर्सिका द्वीप पहले स्वतंत्र हुआ करता था। 1770 में फ्रांस ने इस द्वीप पे आक्रमण कर दिया। नेपोलियन के पिता कार्लो बोनापार्ट ने फ्रांस की सेना के खिलाफ युद्ध भी लड़ा था, लेकिन आगे चलकर नेपोलियन के पिता ने फ्रांस की अधीनता स्वीकार कर ली और फ्रांस के राजा लुई सोलहवें ने नेपोलियन के पिता को अपने दरबार में कोर्सिका द्वीप के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में नियुक्त कर लिया। जब नेपोलियन 9 वर्ष का हुआ तो उसका एडमिशन फ्रांस के एक सैनिक स्कूल में हो गया। 1785 ईस्वी में नेपोलियन फ्रांस की आर्टिलरी रेजिमेंट में ऑफिसर बना, लेकिन नेपोलियन कभी भी फ्रांस के राजा के प्रति वफादार नहीं था। नेपोलियन अपने होमलैंड कोर्सिका द्वीप को फ्रांस से आज़ाद कराना चाहता था। सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस में क्रांति शुरू हो गई। क्रांतिकारियों ने 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी को फ्रांस के राजा लुई सोलहवें की हत्या कर दी। नेपोलियन फ्रांसीसी क्रांति में जैकोबियन दल का समर्थक समर्थक था, जो फ्रांस में लोकतंत्र की लंबे समय से मांग कर रही थी। सत्रह सौ पंचानवे में फ्रांस के राज परिवार के कुछ समर्थकों ने फ्रांसीसी क्रांतिकारियों के खिलाफ विद्रोह करने की शुरुआत की, लेकिन नेपोलियन ने इस विद्रोह को कुचल दिया। इसके बाद नेपोलियन को फ्रांस में मेजर जनरल का पद मिला। एक तरफ फ्रांस में क्रांति चल रही थी तो दूसरी तरफ सत्रह सौ बानवे ईस्वी से फ्रांस अपने पड़ोसी राज्यों के साथ युद्ध भी लड़ रहा था। इस युद्ध को war of the first coalition भी कहा जाता है। इसे कोएलिशन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें एक तरफ तो फ्रांस था, दूसरी तरफ Dutch, British, Roman empire, Prussia, Sardinia और भी कई सारे छोटे बड़े साम्राज्य कोएलिशन बनाकर, एक संगठन बनाकर फ्रांस के खिलाफ युद्ध लड़ रहे थे। इसलिए इसे war of the first coalition कहा जाता है। उन दिनों फ्रांस के दो सबसे बड़े दुश्मन हुआ करते थे, एक ऑस्ट्रियन साम्राज्य और दूसरा ब्रिटिश साम्राज्य। इतिहासकारों ने लिखा है कि नेपोलियन अपनी शादी के दो दिन बाद ही सार्डिनिया के किंगडम से युद्ध लड़ने के लिए निकल पड़ता है। सार्डिनिया का किंगडम वर्तमान में इटली में है, जो वो कभी सार्डिनिया का किंगडम उसका एक हिस्सा हुआ करता था, वो सार्डिनिया किंगडम कहलाता था, जो वर्तमान में इटली है। इसी इटली पे कब्जों के लेकर, कब्जे को लेकर के दोनों देशों के बीच में आए दिन युद्ध होते रहते थे। सत्रह सौ छियानवे में फ्रांस की सेना और सार्डिनिया के बीच एक युद्ध होता है। सार्डिनिया की मदद करने के लिए ऑस्ट्रिया की सेना आ पहुंचती है। उन दिनों ऑस्ट्रियन एम्पायर एक बहुत ताकतवर एम्पायर हुआ करता था। हम ऑस्ट्रेलिया की बात नहीं कर रहे, ऑस्ट्रिया की बात कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया एक अलग देश है और ऑस्ट्रिया यूरोप में एक देश है।
फ्रांस की सेना और ऑस्ट्रिया की सेना के बीच में चार अलग अलग जगहों पर युद्ध होता है, कास्टिग्लियोन, बासानो, आर्कोल और रिवोली। इन चारों जगहों पे फ्रांस की सेना और ऑस्ट्रिया की सेना के बीच युद्ध होता है। चारों युद्ध में नेपोलियन की सूझबूझ और सही सैन्य नेतृत्व के कारण फ्रांस की सेना अपने से ज्यादा ताकतवर ऑस्ट्रियन सेना को युद्ध में हरा देती है। इस युद्ध में फ्रांस के लगभग 5000 सैनिक मारे गए, जबकि ऑस्ट्रिया के 14000 से ज्यादा सैनिक मारे गए। 17 अक्टूबर सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी को फ्रांस और ऑस्ट्रिया के बीच कैंपो फॉर्मियो की संधि होती है, पीस ट्रीटी होती है, जिसपे फ्रांस की तरफ से नेपोलियन ने और ऑस्ट्रिया की तरफ से काउंट फिलिप ने साइन किया। इस तरह से war of the first coalition में नेपोलियन यानी कि फ्रांस की जीत होती है। इसके बाद तो नेपोलियन की फ्रांस में लोकप्रियता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। 5 दिसंबर सत्रह सौ सत्तानवे को जब नेपोलियन पेरिस लौटता है तो उसका स्वागत एक हीरो की तरह किया जाता है। अब नेपोलियन ब्रिटेन पे आक्रमण करना चाहता था, लेकिन ब्रिटेन पे आक्रमण करने के लिए न तो नेपोलियन के पास एक ताकतवर नेवी थी और न ही फ्रांस फाइनेंशियली इतना मजबूत था कि लंबे समय तक युद्ध लड़ सके। इसलिए नेपोलियन ने ब्रिटेन पे डायरेक्ट आक्रमण करने के बजाय इजिप्ट पे आक्रमण करने की योजना बनाई, जो ब्रिटेन और इंडिया के बीच में एक महत्वपूर्ण ट्रेड रूट या फिर व्यापारिक मार्ग था। जुलाई सत्रह सौ अंठानवे में नेपोलियन ने इजिप्ट पे आक्रमण किया। उस वक्त इजिप्ट पे मामलुक वंश का शासन हुआ करता था, जो ऑटोमन साम्राज्य के अंतर्गत आते थे। 21 जुलाई को फ्रांस की सेना और इजिप्ट की मामलुक सैनिकों के बीच युद्ध होती है, जिसे बैटल ऑफ पिरामिड कहा जाता है। इस युद्ध में फ्रांस के सिर्फ 30 सैनिकों की जान गई, जबकि इजिप्ट के लगभग 2000 से ज्यादा सैनिक मारे गए। युद्ध में फ्रांस की जीत हुई। अब फ्रांस सीरिया के दमास्कस की तरफ बढ़ा, लेकिन नेपोलियन को सीरिया में बहुत ज्यादा सफलता नहीं मिली। इसी बीच जब नेपोलियन इजिप्ट और सीरिया में युद्ध लड़ रहा था, तब नेपोलियन को खबर मिलती है कि Roman empire, British empire, Russian empire और ऑटोमन एम्पायर एक जगह संगठित होकर एक कोएलिशन बनाकर एकजुट होकर के फ्रांस के खिलाफ युद्ध लड़ रहे हैं, जिसे war of the second coalition कहा गया। इस वॉर में फ्रांस की स्थिति काफी खराब है। युद्ध लड़ते लड़ते फ्रांस दिवालियेपन के कगार पर पहुंच चुका है। फ्रांस में राजा का शासन खत्म होने के बाद से शासन चलाने के लिए एक डायरेक्टरी बनी थी। उससे फ्रांस की जनता का, आम जनता का इस डायरेक्टरी से विश्वास उठ चुका था। फ्रांस को एक मजबूत लीडर की जरूरत थी। नेपोलियन इजिप्ट और सीरिया की लड़ाई छोड़कर पेरिस चला जाता है और फ्रांस की जनता नेपोलियन को अपना उस वक्त हीरो मानती थी। नेपोलियन ने सेना के दम पे 9 जनवरी सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी को डायरेक्टरी के शासन को समाप्त करके एक काउंसलेट की स्थापना की और नेपोलियन उस काउंसलेट का हेड बना और दो अपने भरोसेमंद लोगों को काउंसलेट का मेंबर बनाया। नेपोलियन बहुत समझदार था।
नेपोलियन ने डायरेक्टरी को खत्म करके खुद को राजा घोषित नहीं किया, क्योंकि वो जानता था ऐसा करने से फ्रांस की जनता विद्रोह कर सकती है नेपोलियन के खिलाफ। इसलिए नेपोलियन ने सही समय का इंतजार किया। 14 जून 1800 ईस्वी को फ्रांस की सेना और ऑस्ट्रिया की सेना के बीच इटली के अलेसांड्रिया के समीप युद्ध हुआ, जिसे बैटल ऑफ मारेंगो कहते हैं। इस युद्ध में फ्रांस का नेतृत्व खुद नेपोलियन कर रहा था। युद्ध में फ्रांस की जीत हुई। नेपोलियन ने ऑस्ट्रिया को इटली से पूरे तरीके से खदेड़ दिया। 1801 में ऑस्ट्रिया और फ्रांस के बीच शांति शांति समझौता हुआ, जिसे ट्रीटी ऑफ ल्यूमिन ल्यूनमील कहा जाता है। 1802 में ब्रिटेन ने भी समय को भांपते हुए फ्रांस के साथ ट्रीटी ऑफ एमेंस नामक शांति समझौते पर हस्ताक्षर कर दिया। इसके बाद नेपोलियन की लोकप्रियता फ्रांस के साथ साथ पूरे यूरोप में फैल गई। 1802 में नेपोलियन ने फ्रांस के संविधान में यह संशोधन करवाया कि नेपोलियन जब तक जिएगा तब तक वही फ्रांस का काउंसिल बना रहेगा, यानी कि काउंसिल का हेड जो होगा, जब तक नेपोलियन जिएगा तब तक नेपोलियन ही फ्रांस में काउंसिल का हेड होगा, एक तरह से डिक्टेटरशिप। 1804 में जब नेपोलियन को इस बात का यकीन हो गया कि फ्रांस की जनता अब उसके खिलाफ नहीं जाएगी, तब उसने खुद को फ्रांस का एम्परर या सम्राट घोषित कर दिया और इस तरह से नेपोलियन फ्रांस का राजा बना। नेपोलियन की बढ़ती ताकत से पूरा यूरोप चिंतित था और सबसे ज्यादा चिंतित था वो ब्रिटेन। ब्रिटेन के साथ फ्रांस की पीस ट्रीटी जो है ज्यादा दिनों तक नहीं चली। नेपोलियन की बढ़ती ताकत को रोकने के लिए ब्रिटेन ने रूस और ऑस्ट्रिया के साथ मिलकर फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी, जिसे वॉर ऑफ थर्ड कोalition कहा जाता है। इस युद्ध में नेपोलियन ने ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना तक पे अपनी सेना पहुंचा दी, यानी ऑस्ट्रियन सेना को नेपोलियन पीछे धकेलते हुए वियना तक फ्रांस की सेना पहुंच गई। साथ ही बैटल ऑफ ऑस्टरलिट्ज़ में नेपोलियन ने रशियन एम्पायर और ऑस्ट्रियन एम्पायर को एक साथ हराया, यानी ऑस्ट्रियन एम्पायर और रशियन एम्पायर दोनों देशों की सेना एक तरफ और एक तरफ फ्रांस की सेना। और इस युद्ध में, जिसे बैटल ऑफ ऑस्टरलिट्ज़ कहा गया, इस युद्ध में फ्रांस की सेना ने अकेले ही रशियन एम्पायर और ऑस्ट्रियन एम्पायर को एक साथ हराया और इस तरह से वॉर ऑफ थर्ड कोalition में भी नेपोलियन की जीत हुई। इसके बाद रूस ने फ्रांस के साथ शांति समझौता कर लिया। 1807 में 1807 से लेकर 1811 ईस्वी तक फ्रांस और रूस की दोस्ती चली। 1811 के बाद रूस की अर्थव्यवस्था खराब होने लगी और रूस अपनी अर्थव्यवस्था सुधारने के लिए ब्रिटेन के साथ नजदीकियां बढ़ाने लगा। नेपोलियन ने इस पे रूस को चेतावनी दी। 1812 में नेपोलियन ने रूस पे आक्रमण कर दिया। नेपोलियन थोड़ा उग्र विचार का था, इसलिए वो ज्यादा देर इंतजार नहीं करता था, ज्यादा सब्र नहीं करता था। जैसे ही नेपोलियन ने देखा कि रूस जो है वो ब्रिटेन के करीब जा रहा है, नेपोलियन ने 1812 में रूस पे आक्रमण कर दिया और फ्रांस की सेना और रूस के सैनिकों को, फ्रांस की सेना जो है वो रूस के सैनिकों को पीछे धकेलते हुए मास्को के करीब, जो रूस की राजधानी है मॉस्को, वहां तक पहुंची।
लेकिन दरअसल यह नेपोलियन की एक बहुत बड़ी गलती थी। इस युद्ध में फ्रांस को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा। फ्रांस की भले ही सेना रूस के सैनिकों को पीछे धकेलते हुए मॉस्को तक जा पहुंची थी, लेकिन फ्रांस को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा। फ्रांस के लगभग दो लाख से अधिक सैनिक मारे गए इस युद्ध में। इसके अलावा जब फ्रांस की सेना वापस लौट रही थी तब कड़ाके की ठंड और बर्फीले हवाओं के कारण लगभग दस हजार से ज़्यादा सैनिक फ्रांस के मारे गए। इतिहासकारों ने इस युद्ध के बारे में लिखा है कि नेपोलियन लगभग चार लाख पचास हजार की सेना के साथ रूस पे आक्रमण किया था। इसमें से सिर्फ चालीस हजार सैनिक ही जिंदा वापस लौटे थे, यानी कि लगभग चार लाख दस हजार सैनिक जो है इस रूस पे आक्रमण के दौरान मारे गए थे। रूस के साथ इस युद्ध में नेपोलियन की जीत नहीं हुई, क्योंकि नेपोलियन को बहुत ज़्यादा, भले ही वो उसकी सेना मॉस्को तक जा पहुंची थी, लेकिन जीत नहीं हुई क्योंकि नुकसान जो है नेपोलियन को बहुत ज़्यादा हुआ। ब्रिटेन ने इस मौके का फायदा उठाया। ब्रिटेन मौके की ताक में ही था, उसने इस मौके का फायदा उठाया। देखा कि फ्रांस की सेना पहले से ही टूटी हुई है। उसने क्या किया कि ऑस्ट्रिया, रूस, स्वीडन, स्पेन और पुर्तगाल को मिला करके एक सैन्य गठबंधन बनाया और फ्रांस के खिलाफ तुरंत ही युद्ध की घोषणा कर दी, जिसे war of the sixth coalition कहा गया। फ्रांस से तीन गुनी, फ्रांस की जितनी सेना थी उससे तीन गुनी अधिक सेना के साथ ब्रिटेन और उसकी गठबंधन सेना ने फ्रांस पे हमला किया। इस युद्ध में फ्रांस पे ब्रिटेन और उसकी गठबंधन सेना ने चारों तरफ से हमला किया था। नेपोलियन और उसकी सेना इस युद्ध में बहुत बहादुरी से लड़े, लेकिन इतनी बड़ी सेना के आगे नेपोलियन और फ्रांस की सेना टिक नहीं पाई। ब्रिटिश और रूस और उसकी गठबंधन की सेना ने फ्रांस की सेना को पीछे धकेलते हुए पेरिस तक जा पहुंची। फ्रांस ने सरेंडर कर दिया। जिस वक्त फ्रांस ने सरेंडर किया उस वक्त रूस और ब्रिटेन की सेना के सामने जिस वक्त फ्रांस के सैनिकों ने या फिर फ्रांस के जो कॉन्सुलेट थे उसने सरेंडर किया, उस वक्त नेपोलियन पेरिस शहर से दूर एक मोर्चे पे युद्ध लड़ रहा था। ब्रिटेन और रूस की गठबंधन सेना जब पेरिस पे अधिकार कर लेती है, पेरिस तक अपने पैर जमा लेती है, तो वह एक प्रस्ताव रखती है कि अगर नेपोलियन फ्रांस की राजगद्दी त्याग करके फ्रांस से हमेशा के लिए चला जाएगा तो ब्रिटेन और रूस फ्रांस से अपनी अपनी सेना हटा लेंगे। ना चाहते हुए भी नेपोलियन को अपनी राजगद्दी या थ्रोन का त्याग करना पड़ा और अप्रैल 1814 ईस्वी में भूमध्य सागर में स्थित एल्बा द्वीप पे नेपोलियन चला जाता है। एल्बा द्वीप उन दिनों 12,000 लोग एल्बा द्वीप पे रहते थे। नेपोलियन ने यहाँ अपनी एक छोटी सेना तैयार की, क्योंकि इस द्वीप के जो लोग थे, इस आइलैंड के जो लोग थे, एल्बा आइलैंड के, वो नेपोलियन को अपना सम्राट मानते थे, अपना राजा मानते थे। तो नेपोलियन ने यहाँ भी अपनी एक छोटी सेना तैयार कर ली। इसी बीच नेपोलियन को यह खबर मिलती है कि उसे नेपोलियन को एल्बा द्वीप से हटा करके अटलांटिक महासागर में किसी सुनसान द्वीप पे ले जाने वाले हैं रूस की, रूस और ब्रिटेन के सैनिक, जहां उसकी नेपोलियन की हत्या भी की जा सकती है।
26 फरवरी 1815 ईस्वी को नेपोलियन अपने 700 सैनिकों के साथ एल्बा द्वीप से भाग निकलता है। दो दिनों की यात्रा के बाद वह फ्रांस पहुंचता है। फ्रांस की जनता नेपोलियन को अपने राजा के रूप में फिर से स्वीकार कर लेती है। जैसे ही यह खबर ऑस्ट्रिया को पता चलता है, ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रूस और प्रसा ये चारों देश मिलकर के लगभग छह लाख की सेना लेकर के नेपोलियन के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए निकल पड़ते हैं। नेपोलियन भी लगभग दो लाख की सैनिक इकट्ठा करता है और इससे पहले कि ब्रिटेन, प्रसा और ऑस्ट्रिया की सेना फ्रांस की जमीन पर पहुंचे, नेपोलियन खुद ही गठबंधन देशों की सेना पर आक्रमण करने के लिए, यानी ब्रिटेन, प्रसा और ऑस्ट्रिया की सेना पर आक्रमण करने के लिए नेपोलियन ही निकल पड़ता है। 18 जून 1815 ईस्वी को वाटरलू में, जो वर्तमान बेल्जियम में है, यहाँ पे नेपोलियन की सेना ब्रिटिश, प्रसा और नीदरलैंड की संयुक्त सेना, यानी एक तरफ नेपोलियन यानी कि फ्रांस की सेना है और दूसरी तरफ ब्रिटिश, प्रसा और नीदरलैंड, इन तीनों की संयुक्त सेनाओं के बीच में एक भीषण युद्ध होता है जिसे Battle of Waterloo कहा जाता है। इस Battle of Waterloo में भी नेपोलियन की हार होती है, क्योंकि गठबंधन देश जो थे ब्रिटेन, फ्रांस में, सॉरी ब्रिटेन, रूस, प्रसा, इनकी जो गठबंधन सेना थी ये लगभग छह लाख की सेना थी और जबकि फ्रांस के पास में सिर्फ दो लाख की सैनिक थी। तो इस Battle of Waterloo में भी नेपोलियन की हार होती है। अब तक तो फ्रांस की जनता भी युद्ध से तंग आकर के नेपोलियन के खिलाफ खड़ी हो चुकी थी। प्रसा की सेना को यह आदेश मिलता है कि नेपोलियन को पकड़ना है, चाहे जिंदा पकड़ा जाए या मुर्दा पकड़ा जाए। ठीक है, नेपोलियन के पास और कोई रास्ता बचता नहीं है। नेपोलियन फ्रांस की राजगद्दी छोड़ देता है और वह अमेरिका भागना चाहता है, लेकिन ब्रिटिश नेवी जो है वो फ्रांस के सभी बंदरगाहों या पोर्ट पे ब्लॉकेज लगा देती है, सभी पोर्ट पे कड़ी निगरानी रखी जाती है। फाइनली नेपोलियन 15 जुलाई 1815 ईस्वी को ब्रिटिश नेवी के ऑफिसर फ्रेडरिक मेटलैंड के सामने आत्मसमर्पण या सरेंडर कर देता है। नेपोलियन को गिरफ्तार करके अटलांटिक महासागर में स्थित सेंट हेलेना द्वीप पर ले जाया जाता है। नेपोलियन इस द्वीप से भाग न जाए इसके लिए 2000 से ज्यादा सैनिक यहाँ तैनात किए जाते हैं ब्रिटेन के द्वारा। साथ ही साथ 10 जहाज समुद्र में कंटिन्यू पेट्रोलिंग करते रहते हैं ताकि नेपोलियन यहाँ से भागे नहीं। 5 मई 1821 ईस्वी को इक्यावन साल की उम्र में नेपोलियन की मृत्यु सेंट हेलेना द्वीप पे हो जाती है। तो यह थी नेपोलियन की जीवनी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।